नमस्कार। General Forestry में अभी तक हम लोग एंशिएंट इंडिया से लेकर के 2022 की एंड तक जो मेजर इवेंट हुए हैं, जो अपने एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से काम के थे, वो ऑलमोस्ट डिस्कस हो चुके थे। नेक्स्ट डिस्कशन का एरिया आता है ministry of environment forest and climate change. इसमें हम लोग मिनिस्ट्री और मिनिस्ट्री से जुड़े हुए जो अधीनस्थ संस्थान हैं, सब ऑर्डिनेटेड बॉडीज, संस्थाएँ, उनके बारे में पढ़ेंगे, जिसमें मेनली ये मिनिस्ट्री है क्या, कब बनी, कैसे काम करती है। ये जो संस्थाएँ हैं जैसे कि botanical survey of India, zoological survey of India, IIFM Bhopal, WII wild life institute of India, ICFRE Indian council of forest research institute, इन संस्थाओं के बारे में पढ़ेंगे, कब बनी, कैसे वर्किंग कर रही है, वगैरह वगैरह। अब ये जो संस्थाएँ हैं ये तो Forestry की हुई। फॉरेस्ट एजुकेशन जो है अपने यहाँ जनरली जो यूनिवर्सिटीज़, जो कॉलेज है जिनके थ्रू दिया जा रहा है, वो सभी college most of ministry of agriculture की जो संस्था है ICAR, उससे जुड़ी हुई यूनिवर्सिटीज़ के माध्यम से दी जा रही है मेजोरिटी केस में। तो जैसे हम लोग Forestry की संस्थाएँ पढ़ेंगे, क्योंकि ICAR ही Forestry से रिलेटेड जो एग्ज़ाम है उन्हें कंडक्ट करवाता है, तो अपनी संस्थाओं संस्थाएँ जो हैं उन्हें भी पूछ लेते हैं। रिजल्ट ये होता है कि Forestry के एग्ज़ाम में वो भी क्वेश्चन आते हैं। सो हमें जब ये संस्थाएँ पढ़ेंगे तो अपनी Forestry के जो इंस्टीट्यूशंस हैं, साथ में जो एग्रीकल्चर के जो इंस्टीट्यूशंस हैं, इसके साथ में CSIR, ministry of earth science, जो अपनी मिनिस्ट्री ऑफ अर्थ साइंस है उससे जुड़ी हुई संस्थाएँ, उन्हें भी देखेंगे। डिपार्टमेंट ऑफ स्पेस, जिसके अंतर्गत मेनली इसरो आता है, उससे हुई जुड़ी संस्थाएँ हैं दो, उन्हें भी देखेंगे। तो ये संस्थाएँ वगैरह को डिस्कस करना होता है। इसमें एक डिस्कशन का एरिया आएगा, इस मिनिस्ट्री से जुड़ी हुई एक मेन संस्था है forest survey of India, FSI। ये कब बना, इसकी एक रिपोर्ट आती है Indian state of forest report. उस रिपोर्ट से जुड़े हुए जो है कि देश में फॉरेस्ट कवर कितना है, एरिया कितना है, ट्री कवर कितना है, ग्रोइंग स्टॉक कितना है, कार्बन स्टॉक कितना है, वो सारे जो डाटा है उनसे रिलेटेड क्वेश्चन, फॉरेस्ट टाइप से रिलेटेड क्वेश्चन, ये सारे डिस्कशन के मुद्दे रहेंगे। और लास्ट में कुछ जो छोटी मोटी बात है इस टाइप की जो अपने कॉलम आते हैं उस टाइप की इंफॉर्मेशन होगी। वेरियस ब्रांचेज के father, national international days, project, ये सारी चीज़ें आएंगी। और यहाँ पर आकर के आपका जो सामान्य वानिकी वाला मुद्दा है ये ख़त्म हो जाता है। सबसे पहले देखते हैं कि ये जो अपनी ministry of environment forest and climate change है, पहले हम लोग just ministry of environment and forest बोलते थे। मोदी जी को शायद ये नाम पसंद नहीं आया तो उन्होंने क्लाइमेट चेंज और जोड़ दिया इसमें, तो अब हो गई ये M O E F C C, पहले एम ओ ई एफ थी। इस मिनिस्ट्री की या मंत्रालय की ये अभी भी कैबिनेट का दर्जा नहीं है इसे। इसकी स्थापना कब हुई? 1985 में। भोपाल गैस कांड कब हुआ था? 2-3 दिसंबर 1984। ध्यान रखो, 2-3 दिसंबर 1980, 1984 को इंदिरा गांधी जी 84 में ही कुछ मिड में ख़त्म हुई और उस टाइम पर राजीव गांधी जी की गवर्नमेंट बनी ही बनी थी, शायद 3-4 मंथ हुए थे और ये कांड हो गया। कब हुआ? 84 में। भोपाल गैस वाला जब ये बवाल हुआ तो रिजल्ट क्या हुआ? काम ओवरलोडिंग। रिजल्ट 1985 में इसे सीधा-सीधा मंत्रालय बना दिया गया। अब ये मिनिस्ट्री है, कोई भी मिनिस्ट्री है, काम कैसे करती है? आज की अगर मैं स्ट्रक्चर समझाऊंगा तो थोड़ा समझना मुश्किल हो जाएगा। हम लोग एक प्राइमरी जो स्टार्टिंग में जब डेवलपमेंट हुआ उसके हिसाब से देख सकते हैं। जब देश आज़ाद हुआ तो उस टाइम पे जो मंत्रालय हुआ करते थे, जनरली उसमें होता क्या था, 3 लोग होते थे। ऊपर बैठा हुआ है मिनिस्टर, ये हमारे जो इलेक्टेड हेड है, जिन्हें हम लोगों ने जनता के प्रति प्रतिनिधि, जिन्हें हमने वोट दे करके वहाँ पहुँचाया है, टॉप पे ये बैठे हैं। इनके पास उस फील्ड का जिसमें जो इसमें इन्हें पहुँचाया गया है मंत्री मंत्रालय में, उसका अनुभव हो भी सकता है और नहीं भी। जैसे प्रेजेंट टाइम में गडकरी जी हैं, तो अब ये जो रोड इंफ्रा है उसके बारे में उन्हें काफ़ी ज़्यादा नॉलेज है, तो वहाँ पर ये डिसीजन अच्छे ले सकते हैं। हो सकता है मुझे उठा के तुमने रोड में डाल दिया तो मुझे कुछ पता नहीं पड़ेगा, या किसी को भी किसी अदर फील्ड में डाल दिया, हो सकता कोई नॉलेज ना हो, ऐसा भी संभव है। तो ये मिनिस्टर कैसे काम करेंगे? इनके अंडर दो लोगों को रखा जाता है। सपोज ये अगर मिनिस्ट्री ऑफ फॉरेस्ट है तो यहाँ पर क्या होगा, फॉरेस्ट डिपार्टमेंट नीचे से ऊपर तक स्ट्रक्चर होगी। फॉरेस्ट डिपार्टमेंट के टॉप पर एक आदमी बैठा होगा, ये होता है I G F, inspector general of forest. ये क्या है, हेड ऑफ forestry फोर्स। पूरा जो फॉरेस्ट डिपार्टमेंट में जो भी है, आप नीचे फॉरेस्ट गार्ड से लेकर के स्टेट के टॉप और उसके ऊपर के जितने भी फॉरेस्ट डिपार्टमेंट के अधिकारी हैं, सब के सब इसी के अंडर आता है। सबका माई बाप यही आदमी है। अब यह आदमी पूरे इस परिवार का मुखिया है। परिणाम क्या होगा, ये है एग्जीक्यूटिव। इसे ऊपर से जो बोला जाए कि हमें ऐसे ऐसे करना, बोला ठीक है, और ये उसे इम्प्लीमेंट कर दे। तो ये होता है एग्जीक्यूटिव हेड, जिसे जो भी पॉलिसी एक्ट वगैरह जो भी बताया जाता है, जो भी इम्प्लीमेंट करना होता है, ये उसे इम्प्लीमेंट सही से कर देता है। अब इम्प्लीमेंटेशन में ही इतना टाइम चला जाता है कि इनसे बोला जाए कि हमें ये फॉरेस्ट एक्ट जो है अपना, उसमें संशोधन करना है, इसके पास टाइम नहीं है। फॉरेस्ट पॉलिसी बनानी है, टाइम नहीं है। मान लीजिए एमपी में पाँच हज़ार करोड़ का कोई एक प्लांटेशन स्कीम लेके आनी है, तो क्या ये आईजीएफ जो है वो अपना काम छोड़ करके मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस के पास कटोरा लेके जाए, भाई साहब कुछ पैसे दे दो। मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस के सेक्रेटरी के साथ बैठ के बात करें, भाई साहब पैसा चाहिए कुछ दे दो, हमें चाहिए तो पाँच हज़ार करोड़ है, आप दो सौ तीन सौ जो भी मिल जाए दे दो, बाद में कल आ जाऊंगा फिर से लेने। ये काम नहीं कर सकता। इसके लिए क्या होता है, यहाँ एक थर्ड पर्सन भी रहता है, ये है अपना सेक्रेटरी। एक टाइप से ये तीन लोग मिलकर के इस मिनिस्ट्री को रन करते हैं। जो सेक्रेटरी है इसका कैसा है, ये एक आइडियल पर्सन है, बैठा बैठा सोचता रहेगा, ये बोलेगा ये ऐसा होना चाहिए, ये ऐसा होना चाहिए, ये ऐसा होना चाहिए। ये थिंक में बढ़िया रहता है। इसे नीचे ग्राउंड का पूरा अनुभव होता है, एक्सपीरियंस होता है, समझ है, इसे ये पता है कि क्या संभव है क्या नहीं, दूसरों के साथ कोऑर्डिनेशन का काम कर सकता है। लेकिन इसके साथ सबसे बड़ी दिक्कत क्या है, जब एग्जीक्यूट करने की बात आती है, ये भाई साहब सर्दियों में नौ बजे से पहले नहीं उठ पाएंगे, कहने का मतलब ये एग्जीक्यूशन में उतने अच्छे नहीं है जितना पॉलिसी मेकिंग डिसीजन में है। तो इस टाइप से दिमाग इनके पास है, हाथ पैर इनके पास है, ये इन दिमाग और हाथ पैर की मदद से पूरी चीज़ों को गवर्न करेंगे। ऐसे मिनिस्ट्री काम करती है। अब इसमें होगा क्या, समय के साथ कॉम्प्लेक्सिटी बढ़ेगी। तो सेक्रेटरी के काम के लिए डेप्यूटी सेक्रेटरी, एडिशनल सेक्रेटरी, ये सेक्रेटरी, वो ऐसी पूरी स्ट्रक्चर खड़ी हो जाएगी। आईजीएफ है, ये Forestry फोर्स था, इसके अलावा दुनिया भर की चीज़ें आ गई। वाइल्ड लाइफ है, दुनिया भर की इंस्टीट्यूशन है, तो फिर उनके डायरेक्टर, एडिशनल डायरेक्टर, ये वो फलाना ढिमका, ऐसी लंबी चौड़ी स्ट्रक्चर हो जाती है, बहुत कॉम्प्लेक्स स्ट्रक्चर हो जाती है। उतने में हमें जानने की ज़रूरत नहीं है। बेसिक है, आपको एक ए, बेसिक आइडिया लग गया। मिनिस्ट्री का समय के साथ काम इतना बढ़ गया, इतना बढ़ गया कि इन्हें ये लगने लगा कि पूरा काम दिल्ली में बैठ के नहीं देखा जा सकता। तो क्या किया जाए, बोला एक काम करते हैं, सब कुछ दिल्ली में रखने से बेहतर है हम कुछ अपने रीजनल लेवल की संस्थाएँ बना देते हैं, रीजनल सेंटर्स बना देते हैं, रीजनल ऑफिसेस। जैसे इन्होंने एक ऑफिस बनाया नागपुर में, वो क्या करता है, एमपी, छत्तीसगढ़, महाराष्ट्र, इनसे रिलेटेड जो भी विवाद विवाद होते हैं, जो भी काम है, जैसे MP forest डिपार्टमेंट का जो भी दिल्ली से काम होगा वो दिल्ली नहीं जाएगा, वो पहले सीधे फाइल भेजते हैं नागपुर, और ऑलमोस्ट उनके काम नागपुर से ही होते हैं। जहां मिनिस्टर का डायरेक्ट इंटरवेंशन हो, सेंटर के मिनिस्टर का, वही केस है कि वो फाइल नागपुर से दिल्ली जाएगी, भोपाल से दिल्ली डायरेक्ट जाने का मुद्दा ही नहीं रहता उनका। तो ऐसे उन्होंने रीजनल सेंटर बना दिए जिससे दिल्ली पे का जो काम है वो यहाँ रीजनल सेंटरों पर ही निपट जाए। अब जैसे इन्होंने एक बार क्वेश्चन पूछ लिया, क्वेश्चन भले ही इनके लिए था, आसाम वालों के लिए पूछा गया, क्योंकि उनके यहाँ था कि जो रीजनल ऑफिस है M O E F C C का नॉर्थ ईस्ट रीजन के लिए, जो पूरे नॉर्थ ईस्ट रीजन को संभालता है, उनकी फाइलें दिल्ली तक बहुत कम आ पाती हैं, ये शिलोंग वाले ही झेल लेते हैं, वहीं से काम निपटा देते हैं। अपना भी पूछा गया है नागपुर वाला महाराष्ट्र के पेपर में, कब बनी, कहाँ पर करते हैं, ठीक है। सबऑर्डिनेट बॉडीज़ में पहले हम लोग देख लेते हैं national board of wild life. पुराना नाम क्या था, Indian board of wild life. पूछा गया ये भाई कब बनी, 52 में। 50 साल बाद अटल जी के टाइम पे इसका नाम चेंज कर दिया गया national board of wild life. Prime minister को उसका जो अध्यक्ष है, चेयरमैन है, वो बना दिया गया, स्टैट्यूटरी दर्जा दिया गया। और सेक्शन फाइव ए सेक्शन फाइव ए जो है central under section five A of wild life protection act, ये जो है उसके अंतर्गत इसे स्टैट्यूटरी दर्जा है। देश में वाइल्ड लाइफ के एरिया में एडवाइजरी नेचर की सबसे अपेक्स बॉडी है। अब इस टाइप की जो बॉडीज़ हैं सेंट्रल लेवल पे, स्टेट लेवल पे, ये जनरली कमेटियों के अंतर्गत काम करती है। Standing committee, ad hoc committee इस टाइप से काम करती है। आ, अगर वर्किंग नहीं समझ में आती है तो मैं आपको ऐसे समझा दूं कि आप सौ लोगों का ग्रुप बना दिया गया। इसे आप ऐसे समझ सकते हैं कि जैसे आप सौ लोगों का एक ग्रुप है। अब Forestry में अपने में जैसे पेपर में पंद्रह यूनिट हैं तो आप में से दस लोगों को बोला तो मैं यूनिट वन जो है General Forestry जो अपनी सेक्शन ए है उस पर तुम दस लोग काम करो, तुम दस लोगों को उसका अच्छा नॉलेज है, तुम लोग उसका मटेरियल बनाओगे और बकाया के सभी लोगों को दोगे और उसके बेसिस पे बकाया के सब लोग उस मुद्दे पर डिसीजन ले पाए। तो ऐसे छोटी-छोटी संस्थाएं बना दी जाती हैं। अब यहाँ क्वेश्चन है, Indian Board of Wildlife was first constituted in, Indian Board of Wildlife है वो पहली बार उसका गठन कब किया गया? आंसर क्या है? फिफ्टी टू। बेसिकली यहाँ ऐसा भी हो सकता था कि यहाँ ये पूछा जाए कि National Board of Wildlife का गठन पहली बार कब हुआ, तब भी वही चीज़ होती है। Indian Board of Wildlife was constituted in the year, ये क्वेश्चन हम लोग एक बार देख चुके हैं। यहाँ पर ये body in apex advisory body in field of wildlife conservation, ये अब यहाँ पर दिक्कतें क्या है, जो एकेडमिक नेचर के हैं, मार्केट में वही रिसोर्सेस हैं, वहीं से उठा के क्वेश्चन बनाते हैं, ये अपडेटेड नहीं हो पाते हैं तो क्वेश्चन भी वैसे ही आते हैं। इसलिए आप नए रेफरेंस पुराने रेफरेंस दोनों देख के चलिए। National Board of Wildlife है, प्राइम मिनिस्टर उसका चेयरमैन होता है। सेकंड सबॉर्डिनेट बॉडी आएगी बॉटेनिकल सर्वे ऑफ इंडिया। ये करते क्या है, स्टार्टिंग में जब Forestry, जैसे आजकल तो एफ आर आई बहुत सारी लंबी चौड़ी स्ट्रक्चर है, पहले नहीं था, तो पहले दो ही डिवीजन थे, एक जानवरों का फील्ड, दूसरा पेड़ पौधों का फील्ड। जानवरों के लिए जूलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया और पेड़ पौधों के लिए बॉटेनिकल सर्वे ऑफ इंडिया। अंग्रेजों के लिए एनिमल रिसोर्सेज थोड़े कम इम्पोर्टेंट थे, प्लांट रिसोर्सेज सीधे सीधे रिसोर्सेज थे, वहाँ से संसाधन थे। तो सबसे पहले उन्होंने बनाया botanical survey of India, medicine, दुनिया भर की चीज़ें मिलती थी। कब बनाई? अठारह सौ नब्बे में। कहाँ पर? कोलकाता में। उस टाइम पे देश की जो राजधानी है वो कोलकाता ही हुआ करती थी। उन्नीस सौ ग्यारह में दिल्ली में आई। तो क्या है, कोलकाता में अठारह सौ नब्बे में बनी बॉटनिकल सर्वे ऑफ इंडिया। इनका लोगो क्या है? Banyan tree, Ficus benghalensis.
ये बॉटनिकल सर्वे करता क्या था? देश में जितने भी पेड़ पौधों से संबंधित मुद्दे हों, रिसर्च हों, उन सब का काम यही देखते थे। दूसरा, जैसे नागपुर में एक बॉटनिकल गार्डन बनाया है, सतपुड़ा बॉटनिकल गार्डन, भले ही उसे किसी लोकल यूनिवर्सिटी से लिंक कर दिया गया हो, जैसे नागपुर का है तो जो पंजाबराव देशमुख एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी है उससे लिंक है, किसी को किसी और से लिंक कर दिया जाता है। बट ये जो बॉटनिकल गार्डन है इनकी फंडिंग कहीं ना कहीं बीएसआई कर रहा होता है। वो करेगा क्या, इस रीजन में एक बॉटनिकल गार्डन बना दिया, सपोज जैसे इंदौर में बना दिया, वो इस इंदौर से 100-200 किलोमीटर के रीजन में जितने भी पेड़ पौधे मिल रहे होंगे उन सबको पकड़ पकड़ के लेके आएंगे और वहाँ पर उगाएंगे। एक टाइप से बॉटनिकल गार्डन में जाने का मतलब है उस रीजन की जो बायोडाइवर्सिटी है वो पूरी की पूरी वहाँ है, आप उनकी स्टडी कर पाएंगे, पेड़ पौधों की स्टडी जो है वो करना वहाँ आसान हो जाता है। इस टाइप से इन्होंने बहुत सारे बॉटनिकल गार्डन बनाए। जैसे आजकल नए नए जो प्लांट खोजे जाते हैं वो सब काम कौन करता है? Botanical survey of India. Later phase में हुआ क्या कि बॉटनी में भी डाइवर्सिफिकेशन आए, जैसे Forestry वाले अलग आ गए। अब काम क्या है, बॉटनिकल वाले, बॉटनिकल गार्डन वालों के पास सब कुछ काम है, उनका छोटा सा काम है जो हम लोगों ने पेड़ पौधे वालों ने ले लिया, लेकिन हमारे पास पेड़ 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 है, ट्री है, बकाया का पूरा काम ये अभी भी देखते हैं। तो बॉटनिकल गार्डन वालों ने क्या किया, बहुत सारे बॉटनिकल गार्डन बनाए ये बॉटनिकल सर्वे वालों ने। जैसे जेसी बॉस, ये कहाँ पर है? होराव में। दिल्ली में भी है एक इंडियन रिपब्लिक। दुनिया का सबसे बड़ा बॉटनिकल गार्डन कहाँ है? क्यू, इंग्लैंड में। कई बार पूछा जा चुका है। अब ये काम कैसे करते हैं? ये भी अपने रीजनल लेवल पे सेंटर्स बनाते हैं। मुद्दा होता है कि क्या कोई सेंटर अपनी स्टेट में है? आंसर है बॉटनिकल वालों का तो नहीं है, आसपास किसी में है, राजस्थान में मिल जाता है arid zone regional centre Jodhpur, पड़ोसी है तो रट्टा मार लेते हैं। दूसरी संस्था, हाँ एक बात और, रेड डाटा बुक। पहले क्या होता था, आईयूसीएन का नाम सुना है आप लोगों ने, वो निकालते थे रेड डाटा बुक। उनकी रेड डाटा बुक में केवल एनिमल्स के नाम होते थे, प्लांट्स के नहीं। तो हमारी बॉटनिकल सर्वे ने क्या किया कि एक काम करते हैं, जो इंडेंजर्ड क्रिटिकल है इस लिस्ट के हमारे जो प्लांट्स हैं उनका क्या किया जाए। तो इन्होंने अपनी रेड डाटा लिस्ट बनाना शुरू कर दिया। जूलॉजी की नहीं बनती थी, अपने बॉटनी की बनती थी, क्योंकि सेंटर जो आईयूसीएन की लिस्ट है उसमें प्लांट नहीं हुआ करते थे।
बाद में आईयूसीएन वालों ने पलटी मार ली, बोले अब हम प्लांट और एनिमल दोनों की निकालेंगे। तो अपने देश में इनके पास चार्ज है, ये रेड डाटा बुक जो अपने यहाँ की लिस्ट बनती है वो ये अपनी भी बना देते हैं और उनकी भी बना देते हैं। अब इनने अपनी बनाना बंद कर दी क्योंकि अब वो बना ही रहे हैं, तो रीजनल लेवल पे जो डाटा है तो सेम ही लिस्ट, तो वही फाइनल रहती है। दूसरी संस्था है जूलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया। अब ये पहले से चल रही, उसी की कॉपी पेस्ट करनी है तो दूसरी संस्था भी कहाँ खोलेंगे, उसकी सिस्टर ऑर्गेनाइजेशन है जूलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया, कहाँ पर? कोलकाता में। कब बनी? 1916 में। लिखा है ड्यूरिंग वर्ल्ड वार वन, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि रट्टा मारना है, याद रहा है इसलिए बोला ही है। वर्ल्ड वार वन में लड़ोगे तो एक दूसरे के सींग मारोगे ना, जूलॉजी बाइसन है वो सींग मारता ना बिल्कुल गुस्से में, इसलिए वर्ल्ड वार वन में पहले फाइट जो है तुम्हारी कबड्डी कबड्डी वो बाइसन के साथ हुई। लोगो इंडियन बाइसन बॉस गौरस। क्या इसकी कोई रीजनल संस्था है? हाँ भाई, अपनी यहाँ ही है, जबलपुर में, सेंट्रल जोन रीजनल सेंटर। रट्टा मार लो, ये अपने काम का है। कुछ क्वेश्चन देख लेते हैं इसके। Regional centre of botanical survey of India is situated in Rajasthan में था तो राजस्थान वालों ने पूछ लिया। अरे यार रट्टा मार लो, ज़्यादा कुछ है नहीं, बहुत सारे हैं, क्या किसे किसे रट्टा मारोगे। Botanical survey of India in 1890 कहाँ, हु एस्टेब्लिश, किसने एस्टेब्लिश किया? तो ये किंग कॉन्ग था, जो जॉर्ज किंग जो है यही था। George King play a role in establishing a survey, first ex officio जो डायरेक्टर बने ये यही किंग कॉन्ग था, जॉर्ज किंग, जिन्होंने बॉटनिकल सर्वे ऑफ इंडिया की स्थापना करवाई, मतलब मेन रोल था और डायरेक्टर बन गए। ये वैसा है कि नया स्टेट पॉलिटिकल पार्टी बना के हड़ताल करो, नया स्टेट बनवाओ और फिर उसके सीएम बन जाओ। अच्छी स्कीम है, पुरानी स्कीम है। Headquarter of zoological survey of India कहाँ पर है भाई? कहाँ? Kolkata. Regional centre of botanical survey of India, अब राजस्थान वाले हैं तो वो वही पूछेंगे। नेक्स्ट है नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल एनजीटी। इसके बारे में थोड़ा आइडिया है हम लोगों को कि 2010 में बनी एक एक्ट के थ्रू, राष्ट्रीय हरित न्यास। अब थोड़ी स्टोरी सुन लेते हैं, क्या है इन्वायरमेंट से रिलेटेड समस्या, क्या है इन्वायरमेंट से रिलेटेड बहुत सारे विवाद आए दिन आते रहते हैं और सुप्रीम कोर्ट में पेंडिंग होते रहते हैं।
समस्या क्या है? सुप्रीम कोर्ट में पहले ही कोर्टों की बहुत सारी लंबी लिस्ट है। उन्हीं लिस्ट में एनवायरनमेंट से रिलेटेड, फॉरेस्ट से रिलेटेड, क्लाइमेट चेंज से रिलेटेड दुनिया भर के केस आते हैं और वो उसी लिस्ट में बीच में दबे रह जाते हैं। मिनिस्ट्री को लगा कि ये थोड़ा स्पीड अप होना चाहिए, तो एक काम किया जाए। एक दिक्कत और है कि सुप्रीम कोर्ट के पास एनवायरनमेंट से रिलेटेड मुद्दों को डील करने के लिए उतनी स्किल स्किल नहीं है। एक और मुद्दा है, सुप्रीम कोर्ट गवर्न होता है एक्ट के थ्रू। एक्ट में लिखा है अगर तुमने इसको ऐसा किया तो तुम्हें ये होगा, ये किया तो ये होगा। लेकिन फॉरेस्ट और एनवायरनमेंट जो है वो नेचुरल लॉ ऑफ जस्टिस जो है उससे प्राइमरली गवर्न होना चाहिए, ना कि जो जुडिशियल प्रोसीजर है लॉ के थ्रू। ये भी दिक्कतें थी। तो मिनिस्ट्री ने क्या किया, 1995 में, उन्नीस सौ पंचानवे में सेंट्रल गवर्नमेंट ने एक नेशनल एनवायरनमेंट ट्रिब्यूनल का गठन कर दिया। ये बोल दिया कि एक काम करो, अगर आपके आपसी मुद्दे हैं तो पहले आप आओ इस ट्रिब्यूनल के पास। इस टाइप के ट्रिब्यूनल जो है एक क्वासी जुडिशियल मतलब अर्ध न्यायिक संस्थाएँ होती हैं जो किसी मंत्रालय से जुड़ी होती हैं, ये जुडिशियरी से नहीं है। जो आपने सुप्रीम कोर्ट, हाई कोर्ट, जिला न्यायालय, ये जो जुडिशरी सिस्टम है उससे जुड़ी संस्थाएँ नहीं होती हैं, ये किसी न किसी मंत्रालय से जुड़ी हुई क्वासी जुडिशियल यानी कि अर्ध न्यायिक संस्थाएँ होती हैं। आप इन संस्थाओं में आइए, आपने विवाद उठाइए इनके टॉप पे, हालांकि जज वगैरह को ही अपॉइंट किया जाता है, लेकिन ये वो होंगे जिन्हें उस फील्ड के बारे में अच्छी नॉलेज होगी और आपके मुद्दों को ये अच्छे से डील कर पाएंगे। अब मान लीजिए हमारी और तुम्हारी लड़ाई हो गई और हम लोग इस ट्रिब्यूनल में चले गए। ट्रिब्यूनल डिसीजन हो रहा था, मैंने आपसे फीस ली थी और वो फीस मान लो करप्शन वरप्शन कुछ हो गया, दे दी, या सपोज डिसीजन आपके फेवर में गया और मैं खुश नहीं हूँ, मुझे ऐसा लग रहा है कि ट्रिब्यूनल ने मेरी बात सही से समझी नहीं या मेरी बात सही से सुनी नहीं गई, तो मुझे कम से कम अपील करने का अधिकार तो होना चाहिए। या ट्रिब्यूनल को मेरी बात का जो मैं कहना चाहता था उसका एक्सपीरियंस ही नहीं था। तो यहाँ पर क्या किया गया, नाइन्टी सेवन में एक अपीलेट अथॉरिटी की गठन किया गया कि अच्छा एक काम किया जाए कि तुम पहले ट्रिब्यूनल में जाओ और ट्रिब्यूनल का जो भी डिसीजन हो तुम उसे अपीलेट में देख लो कि भाई हमारी बात दोबारा से सुनो, आप तुमने पहली बार सही डिसीजन नहीं लिया है या हम आपके निर्णय से सेटिस्फाई नहीं है। तो एक अपीलेट ट्रिब्यूनल का गठन कर दिया गया।
अथॉरिटी का। ये हुआ क्या, पर्पज ये था कि लोग सीधे सुप्रीम कोर्ट में ना उठ के जाएं, पहले इन ट्रिब्यूनल में आए, जिससे कुछ मुद्दे वहीं डील हो जाएं तो बेहतर है, नहीं तो फिर उसके बाद तुम सुप्रीम कोर्ट में आओ, कोई मुद्दा नहीं है, लेकिन कम से कम वहाँ थोड़ी बहुत भीड़ भड़क्का तो कम हो ही जाएगी। लेकिन इन दोनों ने कोई खास तरक्की कर नहीं पाई इनके पास, क्योंकि जो भी मुद्दे थे वो फिर जैसे के तैसे फंसे रहे, क्योंकि ये अपीलेट ट्रिब्यूनल के या अथॉरिटी के जो भी निर्णय थे, लोग सीधे सीधे डायरेक्ट जाके सुप्रीम कोर्ट में आकर चैलेंज कर देते थे। और ये संस्था ऐसी रह गई कि पहले यहाँ से यहाँ सीधे जाते थे, हाई कोर्ट से सुप्रीम कोर्ट, अब लोग हाई कोर्ट से ट्रिब्यूनल, ट्रिब्यूनल से सुप्रीम कोर्ट, तो एक मीडिएटर की तरह काम हो गया, डिसीजन मेकिंग और लंबी हो गई। तो 2010 में इन्होंने एक नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल इसका गठन किया, एनजीटी का। देखो ये अभी भी वही क्वासी जुडिशियल बॉडी है, न्यायिक व्यवस्था का पार्ट नहीं है, मिनिस्ट्री के अंडर सीधी एक ट्रिब्यूनल का गठन है, एक अर्ध न्यायिक संस्था का गठन किया जाता है। राष्ट्रीय हरित न्यास 2010 में एक एक्ट आया, उस अधिनियम के थ्रू एक संस्था का गठन कर दिया गया और इस ट्रिब्यूनल को एक टाइप से काफ़ी ज़्यादा पहले के कंपेयर में बहुत ज़्यादा ताकत दे दी गई। पर्पज़ ये हुआ, या जो पर्पज़ था कि सुप्रीम कोर्ट में जो भी इससे रिलेटेड मुद्दे हैं सबको उठा के ट्रिब्यूनल को दे दो और ट्रिब्यूनल अपने एरिया के मुद्दों को अच्छे से सुन के अगले दो पाँच दस साल में निपटा दे। ये इसका बेसिक आइडिया था। राष्ट्रीय हरित न्यास कहाँ है, दिल्ली में, कब बनी, 2010 में। इवन अब मान लो बवाल जो थे वो थे महाराष्ट्र और एमपी के लोग लड़ मरे, पेंच टाइगर रिजर्व था, इधर का टाइगर उधर चला गया और उधर का कोई लेपर्ड था वो इधर आ गया, हमारे आपस में विवाद हो गए। ऐसे समझ लो महाराष्ट्र वाला का टाइगर एमपी में आया और अपना हिरण एक खा के उधर चला गया, और अपने इधर का लेपर्ड उधर उनकी एक किसी जानवर को उठा के अपने एरिया में ले आया। स्टेट लेवल पर विवाद हो रखा है, तो इनने हमारे जानवर को लेके गए, वो बोल रहा है इनको लेके गए, ये बवाल कैसे झगड़ेंगे, झगड़े जो है सॉल्यूशन कैसे होगा, सबके सब क्या दिल्ली में जाएंगे। तो इनने क्या किया, एक काम करते हैं कुछ रीजनल सेंटर बना देते हैं। ऐसे इन्होंने इसके पांच रीजनल सेंटर बनाए गए, उनमें से एक सेंटर अपना भोपाल में है। तो मेन ऑफिस इसका दिल्ली में, और स्टेट लेवल पे जैसे एमपी और महाराष्ट्र छत्तीसगढ़ के जो भी विवाद थे, चाहे वो इंटर स्टेट हो या दो स्टेटों के बीच में inter state, inter state means एक ही स्टेट के अंदर या दो स्टेटों के बीच में इंटर स्टेट, जो भी विवाद थे वो सबके सब रीजनल ऑफिस को ट्रांसफ़र कर दिए गए, जिससे वर्क ये मुद्दे हैं उनका निपटारा जल्दी हो सके। और नेक्स्ट मुद्दा, ये ट्रिब्यूनल प्रिंसिपल नेचुरल जस्टिस के अकॉर्डिंग काम करते हैं, मतलब ये अपना निर्णय क्या होना चाहिए उसके हिसाब से देख के चलते हैं, प्राकृतिक रूप से जो प्राकृतिक नियम है उसके हिसाब से चलते हैं। किसी एक्ट में क्या लिखा है उसी के हिसाब से डिसीजन दें, ये जरूरी नहीं है इनके लिए। हाई कोर्ट सुप्रीम कोर्ट जो है वो सिविल प्रोसीजर के थ्रू चलते हैं। अगर उसमें आपने किसी के पत्थर फेंक के मार दिया और उसकी सज़ा आपको दो साल की जेल है तो वो जेल है, वही होगी क्योंकि वही लिखा है। ये उसके हिसाब से नहीं चलते हैं। ये ये भी बोल सकते हैं भाई फ्रस्ट्रेट था, एग्जाम नहीं निकला, कोई छोड़ के भाग गई, बहुत सारी चीज़ें हो सकती है। ये नेचुरल जस्टिस के अंडर चलते हैं, ये उससे बाहर निकल सकते हैं। और भोपाल में कहाँ है ये भाई? ये है अपना घंटा, न्याय का घंटा। ये है राज्य सूचना आयोग, जहाँ पर आप जाके सूचना ले सकते हो, ज़रूरत की चीज़ है। वहाँ पर आप न्याय भी मांग सकते हो। नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल का जो सेंट्रल जोन जो बेंच है वो कहाँ है? Bhopal. National green tribunal central zone bench, third floor, Suchna Bhavan, Arera hills, Bhopal. बस पिन कोड और छूट गया है इसमें, नहीं तो आप उन्हें लेटर लिख देते। क्वेश्चन देख लो, फुल फॉर्म क्या है एनजीटी की, एनजीटी एक्ट कब इनेक्ट हुआ, एनजीटी जो है कब बना, एनजीटी कब कम इनटू फोर्स कब बना, ये घुमा फिरा के कब इनेक्ट हुआ, वही चीज़ें पूछते रहेंगे। आंसर रहेगा 2010। यहाँ पर ये थोड़े प्रेम पत्र में पड़ गए हैं, अक्टूबर नवंबर जनवरी अप्रैल ऐसे आ गए हैं, वो देख लेना। फर्स्ट चेयरपर्सन कौन थे? ये लोकेश्वर ईश्वर सिंह पंटा। प्रिंसिपल बेंच कहाँ है? दिल्ली में। National green tribunal act was pass by parliament का जून में, और ये अक्टूबर 2000 में गांधी जी जयंती अक्टूबर 2010 में ये एक्टिव हो गया, जयंती के बाद। कुछ और क्वेश्चन भी हैं इसी पे, जैसे the national green tribunal NGT different from CPCB. Central pollution control board के कंपेयर में एनजीटी कैसे अलग है? सीपीसीबी भी एक टाइप से एक संस्था है, लेकिन जुडिशियल संस्था नहीं है। वो पॉल्यूशन कंट्रोल के लिए बका की दुनिया भर के काम करती है, वैसे काम एनजीटी नहीं करती। एनजीटी एक टाइप से डिसीजन मेकिंग उस टाइप के लीगल इशू को देखती है। सीपीसीबी पॉल्यूशन कहाँ पर कितना, वो भी मेजरमेंट के लिए काम करेगी, दुनिया भर की टेक्नोलॉजी डेवलपमेंट सर्वे करना, सब कुछ करती है वो।
NGT has been established by act, whereas CPCB has been created by executive order of the government. इनका कहना है कि एनजीटी तो एक अधिनियम के थ्रू बनी, जबकि सीपीसीबी गवर्नमेंट ने एक ऑर्डर पास किया था उससे बनी थी। आंसर है गलत है। एनजीटी एनजीटी एक्ट के थ्रू बनी और सेंट्रल पॉल्यूशन कंट्रोल बोर्ड जो वाटर एक्ट आया था एट नाइनटीन सेवेंटी फोर, 1974 का जो वाटर एक्ट आया था, वाटर प्रिवेंशन एंड पॉल्यूशन को कंट्रोल करने के लिए जो एक्ट आया था उसके अंडर बनी थी। तो ये भी एक्ट के अंदर बनी और ये भी एक्ट के बनी, मतलब ये सेंटेंस है गलत। NGT provide environment justice, NGT पर्यावरण से संबंधित जो न्याय है उनके देने के लिए है, और reduce burden of litigation of higher court where the CPCB promote cleanliness of stream wall and aim to improve quality of. बोला एनजीटी जो है वो इन्वायरमेंट क्लीननेस से संबंधित के लिए बनी गई है और जिससे कि कोर्ट पे जो इससे रिलेटेड मुद्दों का जो वजन है वो कम हो, जबकि ये जो है वो साफ सफाई क्लीननेस से रिलेटेड मुद्दों को देखती है। तो ये भी आंसर, ये आंसर सही है। तो इसका आंसर है ओनली टू। ये मैंने यहाँ पर एक्ट वो रख रखा है, आ, वाटर एक्ट वाला। ये ध्यान रखना है कि ये सीपीसीबी वाटर एक्ट में बनी है, क्योंकि सेंट्रल पॉल्यूशन, पॉल्यूशन मतलब एनवायरनमेंट, एनवायरनमेंट एक्ट आया है 86 में, उसके थ्रू नहीं, उससे पहले ही माई बाप आ गए थे इसके 74 में। दूसरा क्वेश्चन है, which of the following statement is incorrect about National Green Tribunal. कौन सा सेंटेंस है जो एनजीटी के बारे में गलत है? Tribunal shall be bound by the procedure laid down by the code of civil procedure. ये बोल रहा है कि जो एनजीटी है वो अपने कैसे डिसीजन लेगा, किस प्रोसीजर को फॉलो करेगा डिसीजन मेकिंग में, वो इस सिविल प्रोसीजर कोड के तहत काम करके चलेगा। नहीं भाई साहब, ये करता है नेचुरल जस्टिस के अंदर, सिविल प्रोसीजर को फॉलो नहीं करता। It addition of Delhi, Bhopal, Pune, Kolkata and Chennai shall be the other four place of sitting of tribunal. ये एक कुछ हद तक ठीक है। ये भाई एक क्वासी जुडिशियल बॉडी है, ठीक है, अर्ध न्यायिक संस्था है। NGT was establish through the National Green Tribunal Act 2010, ये भी सही है। तो ये नहीं है, ये natural principle of natural justice के अंदर तहत काम करती है, सिविल प्रोसीजर कोड के अंडर नहीं, ये लिख भी रखा है। Tribunal shall not be bound, उसी को फॉलो करे उसके लिए बिल्कुल बाउंड नहीं है, वो उसके हिसाब से चल सकती है लेकिन बाउंड नहीं है, वो बाय लार्ज नेचुरल जस्टिस के अंडर चलती है। एक क्वेश्चन आया, एनईए क्या है? क्वेश्चन क्या है एक बार पूछ लिया तो बता दिया, अदरवाइज इसका मुद्दा नहीं है नहीं। नेशनल एनवायरनमेंट अथॉरिटी, हुआ क्या, उस टाइम पर मीडिया में थोड़ा पॉपुलर था इसलिए टर्म हो गया, इसलिए इन्हें पूछ लिया, अदरवाइज इनका कोई मतलब नहीं बनते आज के टाइम पे। आप ये है एनजीटी ट्रिब्यूनल एक्ट कब आया, टेन में, बायोडाइवर्सिटी टू में, एनवायरनमेंट एट्टी सिक्स, पब्लिक लाइबिलिटी फिर यही बचता है। नेक्स्ट है wild life crime control bureau 2006 में जब टाइगर टास्क फोर्स का गठन किया गया था उसके बाद ये जो वाइल्ड लाइफ क्राइम है, मैंने सपोज एमपी में एक कबूतर को मारा और मैं यूपी में भाग गया, एमपी गवर्नमेंट या एमपी पुलिस मुझ पर एक्शन ले रही है, लेकिन भाई यूपी में थोड़ी पकड़ने चले जाएंगे, और जैसे ही ये यहाँ से जाएंगे योगी जी को कॉल करेंगे, योगी जी हमें आना है, वो भाग गया है, पढ़ाता था भाग गया, वहाँ पर एक हमारा आदमी पकड़ना है, योगी जी परमिशन देंगे, तब तक मैं वहाँ से बॉर्डर पकड़ के हरियाणा में चला जाऊँगा। ये पहले यूपी में ढूंढेंगे, फिर हरियाणा वालों से बोलेंगे, इधर बिहार वालों से बोलेंगे, पता नहीं कहाँ गया। तो ये बड़े बवाल हैं। तो वाइल्ड लाइफ क्राइम जो क्रिमिनल हैं ये किसी स्टेट बाउंड्री को तो फॉलो करते नहीं है। तो इस टाइप से सेंट्रल लेवल पे वाइल्ड लाइफ के क्राइम, ये मुद्दा वही है टाइगर टास्क फोर्स का। टास्क फोर्स तो गठन किया जाए, लेकिन जो टाइगर हंटर थे, पूचर थे, उन्हें कैसे कंट्रोल किया जाए। बहुत सारी ट्राइबल कम्युनिटी थी जो एमपी की थी, जैसे पारधी शायद कम्युनिटी है, भोपाल के आसपास कोई है, वो बहुत फेमस है इस काम में। मैं हो सकता है मैंने कम्युनिटी का नाम लेने में गलत हो जाऊं, इस टाइप की भोपाल के आसपास एक कम्युनिटी काफ़ी फेमस हुई थी। अब कैसे रोका जाए इन्हें, आज ये एमपी में, कल महाराष्ट्र में, परसों कहीं और। तो इनके लिए सेंट्रल लेवल पे कोई बॉडी जो इन्हें कंट्रोल कर सके इस एरिया में, क्योंकि देखो पुलिस है हमारे यहाँ, सपोज गोले के मंदिर की पुलिस है, इनसे आप बोलोगे वाइल्ड लाइफ क्राइम हुआ है इस सेक्शन में, इन्हें समझ में नहीं आएगा, आधे को पता ही नहीं होगा कि वाइल्ड लाइफ क्राइम जो है कैसे हैंडल किए जाए। स्किल नहीं है, आइडिया नहीं है, अगर कहीं मिल भी गया तो समझ में नहीं आता है कि क्या करें। तो स्किल चाहिए उसके लिए, समझ में आना चाहिए कि इन चीज़ों को कैसे हैंडल किया जाता है। जैसे कहीं से सबूत फॉरेंसिक इकट्ठा करना होता है तो आम आदमी नहीं कर सकता, जो उसका एक्सपर्ट है उसे पता होता है कि कैसे किया जाता है वैसा। तो इसके लिए एक संस्था बनाई गई, wild life crime control bureau, W C C B, कब 2006 में इसमें अमेंडमेंट करके उसी टाइम पे इसे बना दिया गया, government of India wild life crime control bureau. Central zoo authority इसे बनाया गया था 92 में।
इसका भी विवाद किया है, वैसे पहले देख चुके हैं। वाइल्ड लाइफ एक्ट में ही संशोधन करके ये सेंट्रल जू अथॉरिटी बना दी गई 92 में। उसी टाइम पे वाइल्ड लाइफ की में जो लिस्ट हुआ करती थी उसमें आ, जो पैसे दे करके मारते थे हम लोग, big game small game animal, वो लिस्ट हटा दी गई थी और इसे बना दिए गए थे। विवाद जो थे बैकग्राउंड के वो सीधे थे। एक चिड़ियाघर वाले जो है वो एनिमल की पॉपुलेशन को कंट्रोल नहीं कर पा रहा है, किसे कितना खिलाया जाए उसका कोई कंट्रोल नहीं है, कोई मैनेजमेंट नहीं है, जानवर मर जाए जिंदा रहे कोई मैनेजमेंट का कोई आइडिया नहीं है। भाई वो भी तो इंडियन सिटीजन हुए, तो उन्हें कैसे रेगुलेट किया जाए? एक चिड़ियाघर में ज़्यादा जानवर है, दूसरे में है नहीं, वो बोल रहा भाई साहब दो हमें भी दे तो ये नहीं दे रहा, इसे कैसे पहुंचाया जाए? जो मैन ईटर हो गए हैं, आदमी पे अटैक कर देते हैं, ऐसे जानवर जो जंगलों से पकड़ के लेके आ रहे हैं उन्हें किसे दिया जाए? और नेक्स्ट, चिड़ियाघर और जानवरों की जो रियरिंग है, जानवरों का जैसे चीता है, हम लोग वहाँ से सपोज सौ चीते लेके आए, लेकिन उनकी ब्रीडिंग करवा के उन्हें हज़ार चीते करने के लिए कौन रिस्पॉन्सिबल होगा, कौन ये काम करेगा, उसके लिए कोई संस्था होनी चाहिए। जैसे wild life institute of India, ये अब आए हैं, उससे पहले कौन है? दूसरा डब्ल्यू आई आई भी कुछ ही क्षेत्र में काम कर पाएगा, इसे भी ग्राउंड पे कोई ना कोई इंफ्रास्ट्रक्चर चाहिए, प्रॉपर सपोर्ट चाहिए, वो कहाँ से देगा? तो सब कुछ ही दे देते हैं। नेशनल बायोडाइवर्सिटी अथॉरिटी पूछा गया कहाँ पर है इसका हेड ऑफिस, कहाँ है? चेन्नई में। कब बना? तीन में। एक्ट कब आया? दो में। National museum of natural history, मुद्दा क्या था? देश की आज़ादी के 25वीं वर्षगांठ पर यह बोला गया कि देखो 25 साल तो हमने क्रॉस कर लिए हैं, अब हमें कम से कम एक ऐसी संस्था का गठन करना चाहिए जिसमें अपने देश की जो भौगोलिक जो इतिहास रहा है उसका वहाँ प्रदर्शन हो, जिससे हम लोग देख के देश की जियोग्राफी, भौगोलिक इतिहास को समझ सकें। उसके लिए यहाँ पर एक बनाया गया national museum of natural history. बाद में बनते बनते उद्घाटन इनका हो पाया 78 में, ये सेंट्रल जू अथॉरिटी। नेक्स्ट है national remote sensing agency, ISRO है, इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन, हाँ भाई लिखा तो है। इसरो ने क्या किया, बहुत सारी संस्थाएं बनाई हैं अपनी, उन्हीं में से दो संस्थाएं हैं उसकी। एक है नेशनल रिमोट सेंसिंग एजेंसी, या कई बार इसे बोला जाता है नेशनल रिमोट सेंसिंग सेंटर। जैसे यहाँ एजेंसी लिखा है, यहाँ सेंटर है, बात एक ही है।
ये है क्या? इसरो के पास दुनिया भर के काम है, लेकिन इसरो की जो सैटेलाइट है उससे जो डाटा आ रहा है उसके लिए हम लोग रिमोट सेंसिंग वाले एरिया में काम कर सकते हैं, चाहे वो मानसून हो, फ्लाइट रेगुलेशन हो, अदर चीज़ों के प्रोडिक्शन हो, वो सारे काम कौन करेगा। इसलिए इसरो ने एक संस्था बना दी एन आर एस सी या एन आर एस ए, ये संस्था बना दी। इनसे बोला कि तुम हमारा डाटा लो और अपने आप पे एनालाइज करो और उससे प्रिडिक्शन वगैरह जो भी करना है करो। पूछा जाता है ये कहाँ है, तो आंसर है हैदराबाद। ध्यान रखना है, ये कई बार एजेंसी लिखा होगा, कई बार सेंटर लिखा होगा, है कहाँ? हैदराबाद में। इनने एक संस्था और बनाई, Indian Institute of Remote Sensing. ये कहाँ पर है? ये है देहरादून में, Indian Institute of Remote Sensing. इसका बड़ा मुद्दा आया था जब जो केदारनाथ वाली जो घटना हुई थी दो हज़ार शायद बारह या तेरह के आसपास, तो उस टाइम पे भी इस संस्था पर काफ़ी आरोप लगे थे। गवर्नमेंट बोल रही तुमने सही इन्फॉर्मेशन नहीं दी, संस्था बोल रही हमने दी तुमने मानी नहीं। मुद्दा वो नहीं है किसने क्या किया, मुद्दा ये है ये देहरादून में ही है। तो Indian Institute of Remote Sensing ये कहाँ पर है? देहरादून में। पर्पज है यहाँ जो एकेडमिक जो एजुकेशन वगैरह है वो सारी चीज़ें बेहतर तरीके से इस फील्ड में प्रमोट करवाई जा सके। फॉरेस्ट एजुकेशन से रिलेटेड अगर बैकग्राउंड देखें हम लोग तो सबसे पहले आता है 78 में फॉरेस्ट स्कूल एट देहरादून। देहरादून में ही ये फॉरेस्ट स्कूल बनाया गया था। बाद में अपनी बनी इंपीरियल फॉरेस्ट रिसर्च इंस्टीट्यूट, कब? 1906 में। ज़्यादा फिर सेंट्रल लेवल पे कुछ हुआ नहीं, चलता रहा ऐसी चीज़ें। 48 में संस्था बनी, लेकिन चलो कोई बात नहीं, बाद में देख लेंगे। मेन मुद्दा आता है भोपाल गैस कांड और अपनी बनती है मिनिस्ट्री। मिनिस्ट्री के पास दो एरिया है, एजुकेशन का और रिसर्च का। इन्होंने क्या किया, पहले एजुकेशन के लिए काम करते हैं, एक मेन संस्था बना देते हैं I C F R E, Indian Council of Forest. ध्यान रखो ये फॉरेस्ट है, फॉरेस्ट ही नहीं है। कई बार वो फॉरेस्ट ही लिख देते हैं और हम लोग कांड कर देते हैं। वहाँ पर इसी टाइप से पूरा लिखा होता है और वहाँ पर Forestry लिखा होता है और दूसरे ऑप्शन में फॉरेस्ट लिखा होता है। Indian Council of Forest Research and Education I C F R E कहाँ बनाई गई? देहरादून में। कब बनाई गई? 86 में। देखो 85 में बनी, 86 में आई सी एफ आर ई बना दी। ये आई सी एफ आर ई है क्या? देखो देहरादून में पहले से ही एफ आर आई थी, फॉरेस्ट रिसर्च इंस्टीट्यूट थी, बड़ा सा कैंपस था। उसी के पीछे की साइड एक प्लॉट साफ किया, पेड़ पौधे लगे, साफ किए और एक नई बिल्डिंग बना दी और उससे बोला बेटा तुम हो आई सी एफ आर ई। और F I R, F R I वालों से बोल दिया ये जो हमने नई नई बॉडी बनाई है आज से यही तुम्हारे माई बाप है।
तो एफआरआई को भी इसके अंडर कर दिया गया। वो बात अलग है कि आधे लोग जो सुबह इधर काम करते हैं तो आफ्टरनून में एफआरआई में काम करते हैं, स्टाफ लगभग मिलता जुलता है। यहाँ पर मुद्दा आएगा ट्रेनिंग का। ट्रेनिंग के लिए क्या किए गए, एक तो जब देश आज़ाद हुआ उस टाइम पे जो देखो स्टेट सर्विस थी, सेंटर पे तो थी नहीं, आईएफएस हुई 1966 के आसपास शुरू। तो स्टेट लेवल पे जो एसीएफ थे उनको ट्रेनिंग कैसे दी जाए, तो उनके लिए यहाँ पर डायरेक्टरेट ऑफ फॉरेस्ट एजुकेशन ये बनाया गया था, जो एसीएफ आरएफओ को ट्रेनिंग वगैरह के लिए मटेरियल वगैरह प्रिपेयर करता था, कैसे ट्रेनिंग देना, क्या करना, वो वगैरह दिखता था। ये डायरेक्टरेट उनको भी ट्रेनिंग दे रहा था, काम बढ़ गया। मिनिस्ट्री बनी तो इन्होंने सोचा कि भाई यार ये दोनों की ट्रेनिंग की रिक्वायरमेंट अलग-अलग है, हम लोग एक ही जूता, सबको एक ही साइज़ के जूते पहना रहे हैं। तो इन्होंने क्या किया, बिल्कुल मस्त सा काम है, यहाँ पर मेन बिल्डिंग है एफआरआई की, इस साइड उन्होंने आईसीएफआरई बना दिया, सामने ये डायरेक्टरेट है, उसके सामने इन्होंने नई प्लॉट साफ करके एक नई बिल्डिंग पूरी सेटअप खड़ी कर दी, वो है Indira Gandhi national forest academy IGNFA Dehradun. कब बनाई? 87 में, 86 में ये बना, उसके अगले साल वो बन गए। अब पहले हम लोग आईसीएफआरई को देख लेते हैं, कब बनी? 86 में। आईसीएफआरई जैसी बनती है तो ये क्या करते हैं, फॉरेस्ट सेक्टर की जो टॉप इंस्टीट्यूट थी वो सीधे उसके अंडर आ जाती है। जैसे forest research institute Dehradun, forest research institute Dehradun FRI उसके अंडर आ गई। कब बनी थी? 1906 में। दूसरी है ट्रॉपिकल फॉरेस्ट रिसर्च इंस्टीट्यूट। देखो जैसे ये 86 में बनी, इसने सीधी धड़ाम से तीन संस्थाएं बना दी 88 में, क्योंकि अब फंडिंग आ रही है इसके पास धमाके से। तो इसने tropical forest research institute Jabalpur में कब बनी? 88 में। राजस्थान में arid forest research institute Jodhpur में, Jorhat rain forest research institute Assam में, बरसात ज़्यादा होती है जोरहाट में। Institute of forest genetics and tree breeding Coimbatore में, वुड साइंस का जो मुद्दा है बेंगलोर में, Himalayan forest research institute Shimla, institute of forest productivity ये रांची में, फॉरेस्ट ज़्यादा है रांची में, प्रोडक्ट उत्पादन, institute of forest biodiversity Hyderabad, ये अभी रिसेंटली बनी है। इस टाइप से इसने संस्थाओं की कोई एक लिस्ट खड़ी कर दी। अब ये संस्थाएँ जब सेटअप बनती है तो बहुत लंबी चौड़ी चीज़ें जाती हैं। कई बार क्या है, छोटे-छोटे से मुद्दे होते हैं जिनके लिए पूरा बड़े सेटअप की ज़रूरत नहीं पड़ती है। तो उन्हें क्या कर दिया, इन्हीं संस्थाओं से जुड़ी हुई कुछ सब संस्थाएँ, कुछ अर्ध संस्थाएँ खड़ी कर दी। इन्हें बोलते हैं हम लोग रिसर्च सेंटर।
जैसे अपने यहाँ forest research centre for skill development Chhindwara में बनाई गई, ये इसे उठाकर डाल दिया गया tropical forest research institute TFRI Jabalpur के अंडर। ऐसी बम्बू और रतन पे एफआरसी है एजवल में, इको रिहेबिलिटेशन है, कोस्टल इकोसिस्टम है, लाइव लाइवलीहुड एक्सटेंशन है, ये बकाया गया है। हमें क्या याद रखना है, अपनी वाली रखना है, ये कब बनी ये याद रखनी है, और ये संस्थाएं कौन कहाँ है, ईयर कब बनी वो याद रखने बड़ी मुद्दा नहीं है, कौन कहाँ है बस वो याद रख लो, काम हो जाएगा। अब एफआरआई को भी एक बार देख लें पिक्चर पिक्टोरियल। ये आपकी रही फॉरेस्ट रिसर्च इंस्टीट्यूट, कब बनी थी आपकी? उन्नीस सौ, उन्नीस सौ छः में। ये जो है इसका बैकग्राउंड जो है बैकफुट, आप इधर से कहीं जाओगे यहाँ पर कहीं आपको मिल जाएगी आईसीएफआरई जो बाद में बनाई गई। इसी बिल्डिंग के इस कोने पे यहाँ पर इस टाइप से जैसे ये है, यहाँ पर कुछ इनके बराबर में यहाँ पर इनके लिए ट्रेनिंग जो हॉस्टल वगैरह है वो है, और यहाँ पर बनी हुई है ये IGNFA, Indira Gandhi national forest academy. और इसके दूसरी साइड, इसके जस्ट सामने, मतलब इग्नफा है उसके सामने का जो ग्राउंड है उसमें आईएफएस दौड़ते भागते हैं सुबह सुबह, बीच का रोड है, दूसरी साइड एसीएफ दौड़ते भागते हैं। बस ऐसा इनका काम चल रहा है। आईएफएस की ट्रेनिंग का मुद्दा अगर देखा जाए तो स्टार्टिंग में सर्विस चली, इन्हें जर्मनी की, जर्मनी में ट्रेंड करवाते रहे, फिर जर्मन से थोड़ी खटपट हुई तो जर्मन और फ्रांस में करवाते रहे। अब जब जर्मन और फ्रांस दोनों से ही बिगड़ गई, बिगड़ी मतलब पहले जर्मन से नहीं बिगड़ी, जर्मन ने हॉलैंड वगैरह पे अटैक कर दिया तो वार में आ गए, तो फिर फ्रांस में ट्रेनिंग देने लगे। बाद में फ्रांस के साथ इनके खुद के कॉन्फ्लिक्ट ख़राब हो गए, तो इन्हें समझ में आया कि भाई कितना भी कर लें दूसरों के ऊपर बैठ के हम अपनी सर्विस नहीं चला पाएंगे। तो फिर इन्होंने घुमा फिरा के अपने यहाँ खुद ही ट्रेनिंग देना शुरू की। ट्रेनिंग से रिलेटेड बहुत कुछ जानने की ज़रूरत नहीं है अपन को, बस एक बेसिक समझना है कि उससे पहले बाहर ट्रेनिंग होती थी, फिर ये ब्रिटेन में आ गए तो कूपर हिल वाले रीजन में देते रहे, फिर इन्होंने बोला ये नहीं कर पा रहा है तो क्या किया जाए। यूनिवर्सिटी थी जैसे ऑक्सफोर्ड, कैम्ब्रिज, एडिनबर्ग, इनसे बोल दिया भाई तुम ही ट्रेनिंग दे दो। जब कुछ नहीं हुआ तब फिर घूम फिर के ये आए चांदबाग में।
जो अब दून स्कूल के नाम से है, उसमें फिर इनकी फाइनल ट्रेनिंग होती रही। लेटर फेज में सर्विस बंद हो गई तो इनकी ट्रेनिंग का मुद्दा इनके लिए ख़त्म हो गया। फिर एफआरआई बन गई तो एफआरआई की जब में पड़ गया है ट्रेनिंग का मुद्दा, तब तक उनके पास वो सेंट्रल का एक इंस्टीट्यूट बन ही गया था जो ए सी एफ आर एफ को देता था, वही देने लगा है। अब इग्नफा हो गई तो फिर वो अलग बट गया और इनका अलग बट गया। इग्नफा कहाँ पर है? इग्नफा एक प्रीमियर इंस्टीट्यूट है, किसको ट्रेनिंग प्रोवाइड करवाता है? Academy for training of IAS officer is named after, जो एकेडमी जो आईएफएस वालों को ट्रेनिंग देता है किसके नाम पे है? भाई इंदिरा गांधी के नाम पे। क्यों? क्योंकि इंदिरा गांधी वो फर्स्ट लेडी थी जिसने सबसे बड़ा मेजर रोल प्ले किया फॉरेस्ट वाइल्ड लाइफ के सेक्टर में। रेंजर ट्रेनिंग फर्स्ट स्टार्ट, रेंजरों की ट्रेनिंग पहली बार कहाँ स्टार्ट हुई? वही इग्नफा के सामने वाला जो बिल्डिंग बनी थी, डायरेक्टरेट जो बनी थी फॉरेस्ट एजुकेशन की, उसी में, तो देहरादून में। I C F R E stand for, I C F R E का फुल फॉर्म क्या है? Indian Council of Forest Research and Education. देखो Indian Council of Forest Research मैं बोल रहा था, फॉरेस्ट है Forestry नहीं है, ये ऐसे कई बार क्वेश्चन आ चुके हैं। आई सी एफ आर ई जो है कब बना, कब स्टैब्लिश हुआ? आई सी एफ आर ई को ऑटोनॉमी कब मिली? 91 में, एमपी में पूछा गया है, 91 में ऑटोनॉमी मिली है। कौन सी है जो आई सी एफ आर ई की इंस्टीट्यूट है? Pick out the odd man, मतलब कौन सी है जो आई सी एफ आर ई की इंस्टीट्यूट नहीं है? Indian Wood Science and Tech है, Himalayan Forest Research, T F R I, N R C A F ये नहीं है, ये है National Research Centre on Agro Forestry. ये आई सी ए आर की संस्था है जो एग्रो Forestry की रिसर्च के लिए मेन बॉडी है। आगे हम लोग डिस्कस करेंगे, ये कम से कम 20 बार आएगी N R C A F. Tropical Forest Research Institute कहाँ पर है? जबलपुर कहीं है? हाँ, ये, ये जबलपुर जयपुर जो ये जय जय दे देते हैं, इसमें ध्यान रखना, कई बार लग जाता है। I C F R E apex body है फॉरेस्ट रिसर्च और एजुकेशन की, इसका हेडक्वार्टर कहाँ पर है भाई साहब? देहरादून में। चलो भाई, और कोई दिक्कत? ये, ये बड़े भयंकर वाले हैं। इनने बोला कि भाई अप्रैल 1988 में जबलपुर में एक संस्था का गठन किया गया, ठीक है, जो सेंट्रल रीजन में फॉरेस्ट एजुकेशन के लिए, जो मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ और महाराष्ट्र वाला जो सेंट्रल रीजन है, इसमें फॉरेस्ट एजुकेशन इन सब के लिए बहुत अच्छा काम करती है। उस संस्था का नाम क्या है?
कहाँ है? Tropical forest research institute. यहाँ पर हम लोग नीरी, ये इन सबको भी देखेंगे आगे। इस टाइप के इनके क्वेश्चन है। रेन फॉरेस्ट रिसर्च इंस्टीट्यूट बरसात कहाँ है? असम में, Jorhat. Centre of forest productivity Ranchi. Central arid research institute कारी बोलते हैं इसे, C A R I, कारी। कजरी नहीं बोल रहा हूँ, कजरी आईसीआर की संस्था के अंडर आता है, यहाँ कारी है। सेंट्रल एरिड रिसर्च इंस्टीट्यूट कहाँ पर होगा? जोधपुर देख लेना उसे। Institute of wood science and tech, लकड़ी का जो भी काम है जबलपुर में होगा। Forest genetics and tree breeding कहाँ पर है? कोयम्बटूर में है। बायोडाइवर्सिटी की बात की जाएगी तो कहाँ? हैदराबाद, तेलंगाना में, ठीक है। Indian Institute of Forest Management IIFM Bhopal में 82 में। WII Dehradun 82। Centre of Environment Education CEE Ahmedabad, ये कई बार पूछी जा चुकी है। देखो सेंटर ऑफ एनवायरनमेंट एजुकेशन होता क्या है, मिनिस्ट्री ऑफ एनवायरनमेंट Forestry के ही कुछ रिटायर्ड ऑफिसर होते हैं, उन्हें लगता है कि फॉरेस्ट एजुकेशन में कोई ऐसा लीडिंग इंस्टीट्यूट नहीं है। रिटायरमेंट के बाद वो सीईई का निर्माण करते हैं और वहाँ पर सेटल हो जाते हैं। अब क्योंकि ये मिनिस्ट्री से ही जुड़े रिटायर्ड ऑफिसर हैं तो इन्हीं के जूनियर्स वहाँ काम करेंगे, तो इस टाइप से गवर्नमेंट के साथ इनका कोऑर्डिनेशन बिल्कुल सही बैठा और इन्हें इस फील्ड में काफ़ी अच्छा काम कर पाए। तो काफ़ी फेमस संस्था है सेंटर फॉर एनवायरनमेंट एजुकेशन। मैं फिर एक चीज़ और बोलना चाहूँगा, यहाँ कंफ्यूज मत होना। एक है सी एस ई, ऐसे ही कुछ है, सुनीता नारायण की संस्था है, सुनीता नारायण जी है। डाउन टू अर्थ एक मैगजीन निकलती है दिल्ली से, उन्हीं की संस्था निकालती है, उसके साथ और सी ई के साथ अक्सर कंफ्यूजन हो जाता है, तो ये दोनों अलग-अलग है। Indian Institute of Forest Management Bhopal, ये बनाई भी कैसे गई, इसके लिए सीड़ा ने फंड की, बोला एक काम करते हैं आईआईएम वालों के साथ ये मिले, इनका पैसा था, इनका मैनेजमेंट था, और बोला फॉरेस्ट मैनेजमेंट के लिए हम कुछ करते हैं, तो इनने एक संस्था खड़ी कर दी। अब क्वेश्चन देख लेते हैं, आईआईएफएम कहाँ है? International Centre for Community Forestry is located. IIFM में क्या हुआ अभी कुछ टाइम पहले, बोला जो कम्युनिटी है फॉरेस्ट कम्युनिटी, उसके बेटरमेंट के लिए कोई एक सेंटर बनाया जाए जो उस एरिया में रिसर्च डेवलपमेंट का काम कर सके। तो कहाँ बनाया जाएगा? आईआईएफएम सबसे बेस्ट संस्था है, उसी से जुड़ जाएगी, तो IIFM Bhopal. Wild life Institute of India कहाँ पर है? Dehradun.
एनिमल वेलफेयर बोर्ड, बायो जो नेशनल बायोडाइवर्सिटी अथॉरिटी कहाँ है? चेन्नई। एनिमल वेलफेयर बोर्ड कहाँ है? वहीं। और ये बना किसके अंदर? जो प्रिवेंशन ऑफ एनिमल क्रुअल्टी था 1960 का एक्ट, उसके अंडर ये बना है। जीबी पंत हिमालयन अल्मोड़ा में है, उत्तराखंड में। हिमालयन रिसर्च पे सबसे ज़्यादा काम यही करती है। Govind Ballabh Pant national institute of Himalayan environment Almora. कुछ आईसीआर से जुड़े हुए क्वेश्चन हैं, क्योंकि Forestry एजुकेशन से थोड़ा जुड़ जाता है तो वैसी बुक्स पब्लिश होती हैं और ये पूछ लेते क्वेश्चन। यहाँ पर क्या आईसीआर कब बना, बस इतना ध्यान रखो, जितने क्वेश्चन हैं यहाँ बहुत हैं, इससे ज़्यादा नहीं। आईसीआर की एक मेन संस्था है C A R C A R I कारी, ये और है एक central agro forestry research institute. इसे पुराना नाम था national research centre on agro forestry, N R C F. ये तो मेरे टाइम तक ये एन आर सी एफ के नाम से जानी जाती थी। झांसी में दो बड़ी संस्थाएं हैं जो नेशनल लेवल पर काम करती हैं। एक ग्रासलैंड है, Indian grassland and fodder research institute Jhansi, ये ग्वालियर रोड झांसी में पड़ती है। दूसरी संस्था है ये central agro forestry research institute, पुराना नाम था एन आर सी एफ, जो अभी आपको बताया था कि कौन सी संस्था है जो आई सी एफ आर ई फ्रेमवर्क के अंडर नहीं है, वो यही लिख रहा था एन आर सी एफ। इसका अब नाम बदल गया है और अब नाम है इसका central agro forestry research institute कारी। ये नीचे वही लिखा है, नीचे तो ये ग्रासलैंड वाली है, Indian grassland and fodder research institute. ये जो एन आर सी एफ है, क्योंकि एग्रो Forestry जो है आपका एक सब्जेक्ट है, शायद यूनिट थ्री में है, तो क्योंकि हमें एग्रो Forestry बहुत डिटेल में पढ़ना होता है, इसलिए हमें ये दोनों संस्थाओं को अच्छे से पढ़ना पड़ता है। पूरा एग्रो Forestry पर काम यही करती है। क्वेश्चन क्या है, national research centre for agro forestry N R C F कब बना, कहाँ पर लोकेटेड है, ये डिटेल वैसे दे दी है। और जो all India coordinate research project चला था 83 में, वो भी यहीं से चला, तो इसका भी पूछा जाता है इसका हेडक्वार्टर कहाँ है, तो ये झांसी में ही है। उसी से जुड़े हुए क्वेश्चन है। फिर क्वेश्चन है एन आर सी एफ क्या है, एन आर सी नेम, नया नाम क्या है इसका, ये नागालैंड वालों की Forestry का पेपर होता है उसमें आया था। नया क्या है, आ, अच्छा न्यू नेम, देखो एन आर सी ए एफ ये तो पुराना नाम है, अब है central agro forestry research institute, ये इसका नया नाम है। C A F R I central agro forestry research institute, ठीक है, central agro forestry research institute, तो इसे या तो कारी बोल दो या एग्रो Forestry को ए एफ कर दिया, तो सी ए एफ आर आई कहाँ पर है? Headquarter of all India coordinate research project on agro forestry कहाँ पर है? ग्रासलैंड पूछ लिया गया कि भाई कहाँ पर है ये, यहाँ पर मैंने लिख दिया कि ये 62 में बना था झांसी में, इसे देख लेना, आई सी आर के अंडर की ये संस्था है। कुछ और संस्थाएँ जो अदर मिनिस्ट्रियों के अंडर हैं, जैसे एक है इंडियन लैक रिसर्च इंस्टीट्यूट, जो लाख है, हम लोग आगे फॉरेस्ट यूटिलाइजेशन पढ़ेंगे, लेकिन बस बेसिक देख लो। लाख है, एक कीड़ा है, उससे निकलता है। तो लाख रिसर्च इंस्टीट्यूट कहाँ पर है? रांची में है। अब इसका नाम बदल गया है, पहले हुआ करता था इंडियन लाख रिसर्च इंस्टीट्यूट, अब इसका नाम है Indian Institute of Natural Resin and Gum, I I N R G, Indian Institute of Natural Resin and Gum. पुराना नाम था इसका इंडियन लाख रिसर्च इंस्टीट्यूट। कहाँ पर है? नामकुम, रांची। रांची याद रख लो, काम हो जाता है। Indian Institute of Soil Science, ये आई सी आर की संस्था है जो सॉइल से जुड़े हुए काम देखती है। ये कहाँ पर है? भोपाल में है अपने Indian Institute of Soil Science, इसलिए इसे दिख रहा है, अदरवाइज अपना मतलब नहीं है यहाँ। दो और संस्था हैं, Indian Bureau of Plant Genetic Resources, ये है नागपुर में, N B S S and L U P, National Bureau of, sorry, National Bureau of Plant Genetic Resources. Plant से रिलेटेड जितने भी जेनेटिक रिसोर्सेज हैं उनको एक जगह इकट्ठा करके एक लाइब्रेरी टाइप की बनाई जाए। ये कहाँ पर है? दिल्ली में ही है, आई सी आर की कैंपस में। फॉरेस्ट जेनेटिक रिसोर्सेज की बात की जाएगी तो आप सीधे भोपाल, देहरादून पकड़ लेना। ये कहाँ है? दिल्ली में, आई सी आर के ही अंडर है ये, उसी के कैंपस में है। नागपुर में दो अच्छी संस्थाएँ हैं, काफ़ी फेमस है। पहली है N B S S and L U P, National Bureau of Soil Science, Soil Survey and Land Use Planning. ये कहाँ है? नागपुर में है। संस्था के गठन का उद्देश्य था कि ज़मीन का बेहतर तरीके से कैसे उपयोग किया जाए, उसकी प्लानिंग वगैरह करना। ये एन बी एस एस सी वाले हैं जिन्होंने देश को एग्रो क्लाइमेटिक जोन में किसमें कितना बांटा आएंगे, आएंगे वहाँ पर इनका बवाल आएगा। इनने भी काफ़ी अच्छा काम किया है। दूसरी संस्था है NEERI, Environment Engineering Research Institute, National Environment Engineering Research Institute, NEERI कहाँ है? नागपुर में। B H N H S, Bombay Natural History Society कहाँ है, कब बनी, लोगो क्या है, ये चीज़ें कॉमन सी है, पहले देख चुके हैं। वाइल्ड लाइफ के क्षेत्र में एक और संस्था है सलीम अली, काफ़ी फेमस ऑर्निथोलॉजिस्ट थे, बॉम्बे नेचुरल हिस्ट्री सोसाइटी से ही जुड़े रहे। इनके नाम पर कोयम्बटूर में फॉरेस्ट के बीच में एक संस्था का गठन किया गया, एक बिल्डिंग सी, ये थोड़ी वैसी दिख रही, यह है, इसे बोला जाता है SACUN, Salim Ali Centre for Ornithology and Natural History, ornithology bird.
कई बार पूछा गया सलीम अली किससे है? Indian bird man of India के नाम से बोलते हैं। पक्षी शास्त्र, बर्ड मैन, पक्षी पक्षी शास्त्र का पितामह है, ऐसा कुछ नाम बनेगा। बर्ड मैन ऑफ इंडिया कौन है? सलीम अली, उनके नाम पर सकून। ये कहाँ है? कोयम्बटूर में है। कोयम्बटूर के दर्शन हो गए हम लोगों को। इसमें क्या है, एक काम और है, मिनिस्ट्री ऑफ एनवायरनमेंट ने क्या किया, अलग अलग टाइप के डाटा के लिए अलग अलग टाइप के छोटे छोटे रीजनल सेंटर्स बनाए गए। फॉरेस्ट प्रोडक्टिविटी का मुद्दा आया तो इन्होंने आई I F M में एक सेंटर बना दिया। वेटलैंड का मुद्दा आया तो पूरे देश में वेटलैंड किसके लिए, पक्षियों के लिए मेनली है, क्योंकि पक्षियों का नियंत्रण ध्यान देना है उस पर, तो इन्होंने सैकुन में ही एक सेंटर बना दिया। ये इनविस सेंटर मतलब एनवायरनमेंट इंफॉर्मेशन सिस्टम, पूरे देश में जो भी वेटलैंड का डाटा होगा उसका मैनेज करने का काम इन्हें दे दिया। जैसे national park wild life sanctuary है, इसका पूरा डाटा कौन मैनेज करता है? W I A, wild life institute of India. उनने अपने यहाँ एक एक पूरा कमरा अलॉट कर रखा है, उसे सेंटर बना दिया और देश में जो भी इस national park, wild life, community reserve, conservation reserve, इससे रिलेटेड जो भी डाटा होता है वो वो मेंटेन करते हैं। इस टाइप से इंफॉर्मेशन का एक सिंगल सोर्स स्टेशन बना दिया। ऐसे मिनिस्ट्री ऑफ एनवायरनमेंट ने ऐसे छब्बीस सत्ताईस सब्जेक्ट के अलग अलग सेंटर बनाए हैं, एक भोपाल में, ऐसे लगभग हर इंस्टीट्यूट को पकड़ा दिया है। ये है नीरी, ये सी एस I R की संस्था है नीरी। नीरी कहाँ है, बस इतना याद रख लो, कहाँ पर है नीरी, नागपुर में है। नीरी का फुल फॉर्म पूछ लेते हैं, कहाँ पर है वो पूछते हैं, कब बनी, बहुत है। Central silk technology research institute, silk का मुद्दा आ जाता है तो ये बेंगलोर है। कुछ घुमा फिरा के क्वेश्चन है, ये एक टाइप से एडिशनल क्वेश्चन है, जैसे फॉरेस्ट रेंजर वगैरह के एग्जाम में पूछे गए, काम के हैं इसलिए डाल दिया गया, किसी संस्था को अपन को डिटेल में नहीं पढ़ना है। सेंटर फॉर एनवायरनमेंट एजुकेशन वही अहमदाबाद वाली। नेक्स्ट मुद्दा आ जाता है अपना फॉरेस्ट सर्वे ऑफ इंडिया और इसकी रिपोर्ट। हम लोग फॉरेस्ट सर्वे को थोड़ा लेट फेज में देख लेते हैं, उससे पहले हम लोग कुछ और चीज़ें देख लेते हैं। लीटर में देख लो, प्रोजेक्ट हंगुल कब हुआ, ये प्रोजेक्ट की पूरी लिस्ट दे दी, कौन कब शुरू हुआ, वन वन राइनो विजन 2020 में आया, इस टाइप की जो है हाथी मेरे साथी किसका क्या है, ये कुछ चलती फिरती चीज़ें हैं, इन्हें पढ़ लेना। साथ में आपके कुछ डेज आ जाएंगे, ये दुनिया भर के एग्जाम में पूछ सके जो मतलब के थे डाल दिए, बहुत सारे को छोड़ दिया, लेकिन यहाँ पर जो भी अपने मतलब के थे सब डाल दिए। इनमें कोई इम्पोर्टेंट है नहीं है ऐसा मत सोचना, सबको पढ़ना है इनमें से, ये सारे काम के हैं। जैसे मान लो ये है वर्ल्ड एनवायरनमेंट डे, कब सेलिब्रेट किया जाता है, कोई पूछेगा कब आ, इसका ऑब्जर्व कब किया जाता है, अरे दुनिया भर की चीज़ें पूछेंगे, दुनिया भर के एग्ज़ाम है, पाँच जून को होता है। इन्हें जितने भी हैं लिस्ट में उनमें से कोई छूटना नहीं चाहिए। फिर है कौन सबसे हैवीएस्ट बोर्ड है, कौन लाइटेस्ट बोर्ड है, सबसे बड़ा पेड़ कौन है, सबसे छोटा पेड़ कौन है, चिलगोजा किसे बोलते हैं, जिंको बाइलोबा पेड़ है उसके फ्रूट, उसका फ्रूट जो है उससे चिलगोजा निकालते हैं।
टॉलेस्ट ग्रास कौन सा है, लार्जेस्ट सीड कौन सा है, ये कौन है, सी बकथॉर्न का साइंटिफिक नेम क्या है, बीफ वुड क्या है, कैजुराइना को बीफ वुड बोलते हैं। ये दुनिया भर की चीज़ें होंगी, वो पूछी गई हैं, वो यहाँ लिख दी गई हैं। सुपरलेटिव्स इन Forestry, उनके फिर आप लोगों को जो प्रैक्टिस सेट दिए गए हैं इन सबसे रिलेटेड क्वेश्चन आए हैं, उन्हें प्रैक्टिस कर लेना। आप ऐसे समझ लो General Forestry आपके दस क्वेश्चन निकल रहे हैं तो थोड़ी मेहनत पड़ जाती है। ये जितना भी पार्ट कर रहा है इसमें से आपके दस में से लगभग दस क्वेश्चन निकल आते हैं। कुछ और टर्मिनोलॉजी है, जैसे आई जाइलेरियम कहाँ है, जाइलेरियम क्या होता है? देखो जाइलम मतलब लकड़ी, वुड, जाइलेरियम मतलब सभी पेड़ों की लकड़ी के एक एक जगह छोटे छोटे पीस रखे। मुद्दा क्या है, मान लो मेरी टिम्बर इंडस्ट्री है, तो आए मुझे बोला ये टीक की लकड़ी है, वो लकड़ी बबूल की थी, सामने वाले को नहीं समझ में आ रही, तो एजुकेशन कहाँ दिया जाए, तो एक संस्था बना दी जाए जहाँ सभी की लकड़ियों के पीस रखे हों, जिससे समझ में आए कि भाई साहब टीक की लकड़ी ऐसी होती है, साल की ऐसी है, बबूल की ऐसी है। वो एक जगह म्यूजियम बना दिया गया, वो है जाइलेरियम। कनीमारा टीक भाई कहाँ पर, पराम पराम्बिकुलम टाइगर रिजर्व है केरल में, वहाँ पर एक बड़ा सा पेड़ मिल गया, बद या बोल सकते हो कि खुशकिस्मती से ये पेड़ बच गया, नहीं तो ब्रिटिश ने कभी छोड़ा नहीं। ये है कन्नीमारा जो पराम्बिकुलम टाइगर रिजर्व है उसके अंदर। हम लोगों ने ये बोल दिया भाई ये सबसे ओल्डेस्ट, लगभग शायद छः सौ साल का है, सबसे ओल्डेस्ट पेड़ है, लिविंग ट्री है। अब यहाँ पर पेड़ देखो चौड़ाई वौड़ाई दिख रही, जब ये हाल सिक्स हंड्रेड की है तो जो thousand two thousand year old tree होंगे उनकी क्या कंडीशन होगी। सेकंड थिंग, इसमें आपको ये दिख रही होगी टेंडेंसी, ऐसा लग रहा है जैसे बांसुरियों का गट्ठा, बांसुरियों को बोलते हैं फ्लूट, ये ऐसा लग रहा है ना कि बांसुरियों का गट्ठा बना दिया। तो मेन स्टेम में फ्लूटेड टेंडेंसी ये किस में होती है, टीक में होती है। ये आगे हम लोग दस बार पढ़ेंगे। फ्लूटेड टेंडेंसी किस में होती है, टीक में। ये कन्नीमारा के टीक में बिल्कुल मस्त तरीके से दिख रहा है। कन्नीमारा टीक, जेंटल जायंट वगैरह बोल देते हैं भाई, ये इसके बारे में दुनिया भर की चीज़ें लिख रखी हैं। लास्ट में है कुछ बची एक दुनिया भर के कुछ ब्रांच हैं, किससे है, जैसे एग्रोस्टोलॉजी, ग्रास की स्टडी हम लोग एग्रोस्टोलॉजी के अंडर करते हैं। हर्पेटोलॉजी है जो एम्फीबियंस है उनके लिए। लिम्नोलॉजी, तालाब, फ्रेश वाटर लेक। आजकल हम लोग देखो जब लिम्नोलॉजी शुरुआत की गई उस टाइम पे पर्पज था फ्रेश वाटर जो पॉन्ड हुआ करते थे वही, लेकिन आजकल क्या है कि पॉन्ड की स्टडी फिर वो उसमें एरिया धीरे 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 बढ़ते गए। तो लिम्नोलॉजी एक टाइप से ये हो गया कि जो भी फ्रेश वाटर है, पहले लिम्नोलॉजी बाय लार्ज तालाब से रिलेटेड था, अब पूरा फ्रेश वाटर एरिया से हो गया, चाहे वो पॉन्ड है, तालाब है, फ्रेश वाटर लेक है, सब आ जाती है लिम्नोलॉजी के अंडर। पेट्रोलॉजी, रॉक की study, palynology, pollen grain, spermology, seed की स्टडी।
स्पर्म नहीं है, सीड के लिए बॉटनी वाले देखते हैं। पैलियो बॉटनी प्लांट पुराने टाइम पे क्या थे, ऐसी ये ब्रांचें वगैरह है, उनकी देख लेना। फिर कुछ की फादर आ जाएंगे, माता पिता। Contribution of GDP, generally India में Forestry का कंट्रीब्यूशन एक से दो परसेंट है और यही लगभग स्टेट में है। फिर वही पर कैपिटा फॉरेस्ट एरिया कितना है, ग्लोबल लेवल पे पॉइंट सिक्स है तो इंडिया में पॉइंट जीरो सिक्स आएगा। इंडिया सेवेंथ वर्ल्ड लार्जेस्ट इतना ये है, वो फलाना डम का कितने अपने वो हैं फेमस कुछ पर्सनैलिटीज़ हैं। ये ग्रीन वाज ग्रीन परिवेश वगैरह इनके थोड़े बहुत न्यूज़ में आ जाते हैं, इन्हें देख लेना, अपना काम हो जाएगा। यहाँ पर ये बेसिक थे, इनका काम हो गया। कुछ father of various branches of forestry and related, इनकी क्वेश्चन कर लेना, लिस्ट वैसे जनरली मिल ही जाएंगे, बहुत सारी जगह मिलेंगे ये पिता। तो एग्रो Forestry के फादर कौन है, Forestry के कौन है, ग्रीन रिवॉल्यूशन के कौन है, इसकी कौन है, फ्लड वाइट रिवॉल्यूशन के कौन है, ऐसे फादर पिता ये मिलते रहेंगे आपको सभी। यहाँ पर आकर के अपना General Forestry कंप्लीट हो जाता है, एक्सेप्ट अपना फॉरेस्ट सर्वे ऑफ इंडिया को थोड़ा सेपरेट डील करते हैं अपन।